यह है Motorola G31 और यहाँ पे आज मैं इस phone के features को आपको बताने वाला हूँ जो सिर्फ Motorola के phone में ही आपको देखने को मिलते हैं और Motorola के अलावा और कोई भी smartphone में आपको देखने को नहीं मिलेंगे तो guys simply guys आपको उसके लिए कुछ भी नहीं करना है बस आपको setting में जाना है और बहुत चारे आपको जो है इसमें setting और features आपको देखने को मिल जाएंगे तो guys जो mainly features हैं वो आपको moto वाले जो application है उसमें देखने को मिल जाएंगे जहां पे guys moto gaming time, game time के बारे में मैंने पहले ही बता दिया है तो अगर आपको moto game time के बारे में जानना है तो वो वीडियो i button में मैं attach कर रहा हूँ वहां से आप जाके देख सकते हो तो guys यहाँआ पर start करतें features के बारे में तो features guys यहाँपर आप देख सकते हो पहला है यहाँपे personalize मतलब आपका जैसा मन करें वैशा आप font रख सकते हो आप जो है इस icons को application का icons को आप change कर सकते हो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, कुछ-कुछ आपको जो है features देखने को बिलेगा, पहले यहाँ पे style आपको देखने को बिलेगा, style यहाँ पे आप देख रहे हो, अभी जो application का icon यहाँ पे आप देख रहे हो, इस type का है, लेकिन यहाँ से आप अपने application का icon को change कर सकते हो, जैसा आप कमन करें इस टाइप से कर सकते हो अगर आप चाहते हो इस टाइप से करना तो इस टाइप से आप कर सकते हो उसके बाद गईस आप कुछ और थीम वगरा एड करना चाहते हो तो यहां से थीम में जाके आप जो है एड कर सकते हो और अपलाई का बटन पुट करोगे तो आपका फीचर अपलाई हो जाएगा गएस बात करते हैं वाल पेपर की तो आपको । देखने को मिलेंगे यह जैसे कि मैंने डाउनलोड किया था इस टाइब की यूज कर सकते हो साथ मैं stylus भी आपको wallpaper देखने को मिलेंगे और guys यहाँ पर device wallpaper भी आपको देखने को मिलेगा जो पहले से है तो यहाँ से आप select कर सकते हो बाखी guys अगर आप screen में long press करोगे तो भी guys यहाँ पर आपको wallpaper option आपको जरूर से देखने को मिल जाता है तो guys यही रहा personal वाले का अब बात करते हैं next के बारे में तो यहाँ पर guys दोनों चीज़ मैंने आपको बता दिया अब यहाँ पर make it easy yourself guys कुछ gestures आपको देखने को मिलेंगे जो सिर्फ Motorola के smartphone में ही आपको देखने को मिलते हैं और कहीं भी देखने को नहीं मिलता है तो यह बहुत बड़ी बात है guys जैसे कि अगर मैं gesture में जाऊं तो guys यहाँ पर आपको बहुत सारे gesture देखने को मिलेंगे just like यहाँ पर अगर आप quick capture करना चाहते हैं तो यहाँ पर guys जैसे ही आप ऐसे करेंगे तो आपका camera on हो जाएगा तो और एक बार अगर आप एक बार और twist करेंगे तो front camera on हो जाएगा और वहीं पर guys fast torch अगर आपको चाहिए तो आपको कुछ नहीं करना है बस आपको प्लेफोन को chop chop करना है उसके देख बार और chop chop करना है तो off हो जाएगा फिर on हो जाएगा तो बहुत अच्छी feature guys आप इसको on कर सकते हो अगर आप नहीं चाहते है ऐसा feature तो off कर सकते हो और उसके बाद guys अगर आपको fingerprint लेना है तो three finger का आप use करके fingerprint ले सकते हो यहाँ पर आप देख सकते हो अपने face के पास लाओगे तो unlock हो जाएगा automatic तो यहाँ पर शोमी हाउक option आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर जैसे ही आप शोमी हाउक करोगे तो यहाँ पर आपको आपको face वगेरा जो है identify करेगा आपके face को यह capture कर लेगा उसका जब आप अपनी phone को उठाओगे तो unlock हो जाता है और सबसे बड़ी feature guys यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही phone यह आपको बहुत अच्छे से response देता है जैसा आप यहाँ पर देख सकते हो तो guys यह में एक उस बहुत ज़्याद अच्छा feature लगता है motorola का especially और यहाँ पर guys अब next feature की बात करते है गेस्टर में ही आपको मिल जाएगा flip to dnd मतलब do not disturb mode जो है वो आपको on हो जाएगा अगर आप इसको on करते हो simply guys आपको कुछ नहीं करना है इसके लिए आपको बस पर बात करते है pick up to silence तो guys यह phone क्या है अगर आप इसको on कर दोगे तो जैसे किसी का call आएगा तो call आएगा तो वो ring करेगा तो जैसे guys आप अपने phone को हाथ में ले लोगे और ring जो है automatic off हो जाएगा guys तो बहुत अच्छी बात है फिर ring सुनने की आपको ज़रत भी नहीं है और आज पास के लोग disturb भी नहीं होएंगे अगर आप library या फिर class में है तो बहुत अच्छी बात है यह अपने phone में dual screen मतलब dual display यूज़ करना चाहते है तो वो भी feature इसमें available है तो कुछ भी नहीं करना आपको बस phone को ऐसे लेना है कोई भी application मान लीज़े मैं YouTube on करना हूँ और मैं यहाँ पर double finger on हो गया तो यहाँ पर जैसे कि मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ यहाँ पर simply यहाँ पर आपको उंगली रखना और ऐसे करके फट से लाना है तो double finger से जो है split screen on हो जाएका मतलब दो application आप यूज़ कर सकते हो अब जैसे कि मुझे नीचे में कुछ औ मिल रहा है तो वह बहुत अच्छी बात है और Motorola में specially बहुत खास फीचर मिलते हैं जो हर फोन में नहीं मिलते हैं तो यह फीचर भी आपको बहुत ज्यादा पसंद आया होगा अब अगली फीचर की बात करते हैं यहाँ पर कुछ टिप्स और ट्रिक्स आपको देखने को मिल हैं और यहाँ पर बात करते हैं आप फोन की डिस्प्ले के बारे में तो डिस्प्ले में कुछ आपको फीचर देखने को मिलेंगे जैसे कि पीक डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर यहाँ पर कुछ शो करेगा अगर यहाँ पर नॉटिफिकेशन आया होगा त notification नहीं इसलिए नहीं दिख रहा है सब बात करते हैं अगले फीचर की बारे में तो डिस्प्ले में एक है attentive display की feature जो की बहुत अच्छी feature है अगर आप guys अपने फोन को अपने आँखों से दूर या फिर अपने से थोड़ा दूर ले जाओगे तो automatic जो उसका display है उसकी जो light है उसकी जो brightness वो डीम हो जाएगी वो कम हो जाएगी जिससे आप अपने फोन की बैटरी बहुत अच्छे से बचा सकते हो और किसी और कोई और आपके फोन के स्क्रीन में नहीं देख पाएगा ये भी एक अच्छा security है तो यहाँ पे guys बहुत अच्छ तो guys उसके उपर मैं काम कर रहा हूँ तो full zero to 100% testing हो रही है तो मैं आपको बहुत जल्दी दूँगा लेकिन guys मैं आपको बता दूँँ कि battery जो इसका backup है बहुत अच्छा है guys बहुत अच्छा है even guys मैं ज्यादा use नहीं करता हूँ phone को लेकिन फिर भी guys मैं charge नहीं करता तो भी 5-6 दिन इसको charge करना नहीं पड़ता है मतलब guys मैं कभी इसका 0% battery हुआ ही नहीं आज तक ऐसा समझ लीजे तो बहुत अच्छा battery backup है और हाला कि ये बात भी है कि इसमें ज्यादा कुछ है नहीं लेकिन हाँ PUBG मैंने जो है BGMI मैंने install करके रखा है तो ये भी आप देख सकते हो बाकी guys यहाँ पर प्ले के ऊपर जो है मैंने अलग से वीडियो बना रखा है guys तो ये gaming वाला जो चीज है वो आप अलग से देख सकते हो आई बटन में जो मैंने attach कि है वहाँ से आप देख सकते हो अब बात करते हैं इस कुछ अलग features की जो हम लोग को setting में ही देखने को मिलत है और उसके बाद guys यहाँ पर हम लोग को कुछ cast screen का देखने को मिलेगा bad time mode हम लोग को देखने को मिलेगा जो आप अपने हिसाब से जब आप सोते हो जब आप जाते हो आप वो आप अपने हिसाब से इसको on कर सकते हो loadout आपका जो phone का screen हो yellowist हो जाएगा जैसा हर phone में भी हो feature और भी हैं जिसको आप add करना चाहते हो तो आपको यह pencil वाली जो key है इस पर आपको जाना पड़ेगा और pencil वाली key में जाएंगे guys तो यहाँ पर आपको selfie camera का mode देखने को मिलेगा तो अगर आप इसको long press करके यहाँ पर लाएंगे तो फीचर है यहाँ पर आपको देखने क चाहिए focus mode अगर आपको चाहिए और अगर आपको TV remote चाहिए guys तो मतलब यह Redmi वाला फीचर यहाँ पर देखने को मिल रहा है मतलब हम लोग इसको TV remote जैसे भी use कर सकते हैं तो सब लोग बोलते हैं कि Redmi के ही phone में जो है IR sensor होता है हाँ पर इसमें IR sensor नहीं है लेकिन फिर भी as a TV remote इसको हम लोग use कर सकते हैं आप कैसे करते हैं guys मैं आपको बताता हूँ कुछ देर में तो यहाँ पर guys आप देख सकते हो TV remote को जैसे मान लेजे मैंने on किया उसके बाद guys यह जो है access मांगेगा हमारे location का और उसके बाद guys यहाँ पर हम लोग को जो है device को select करना पड़ेगा direct ज फिर आप उसको as a remote use कर सकते हो बहुत अच्छी बात है तो यह feature guys आपको कोई नहीं बताया होगा और भी बहुत सारे Motorola के phone view features आपको देखने को मिलेंगे और मैं मानता हूँ वो बहुत ज़्यादा important नहीं है और आप उसको setting में जाओगे तो आपको एक नाएक मिल ही जाएग आपको आप खुद ही उसको देख लोगे तो मैं गाइस वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता तो अगर आपका कोई question है या फिर आप किसी के बारे में जानना चाहते हो तो आप comment कर सकते हो guys कि आपको कैसा वीडियो चाहिए बाकि battery के ऊपर जो वीडियो है वो shoot हो केंगाइस